हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं मेरे जीनियस? जीनियस मेंटर क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं क्लास नाइन्थ का chapter number first Matter In Our Surrounding का लेक्चर नंबर टू। प्रीवियस लेक्चर मैंने आपको बताया था, लेक्चर नंबर वन में मैंने आपसे चीज़ें डिस्कस की थी, इंट्रोडक्शन ऑफ मैटर, मैटर क्या होता है उसकी डेफिनेशन डिस्कस की थी हमने, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को हमने डिस्कस किया था लेक्चर नंबर फर्स्ट के अंदर। आज हम करेंगे लेक्चर नंबर टू, उसके अंदर हम पढ़ेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर। चलिए शुरू करते हैं नए उमंग और जोश के साथ lecture number two, Matter In Our Surrounding. ठीक है, आज हम करेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर। कि मैटर तो हमें समझ में आ गया था कि मैटर क्या होता है। क्या होता था मैटर? वो कोई भी चीज, कोई भी मटेरियल, कोई भी चीज जिसका मास हो या फिर वो क्या करे, स्पेस ऑक्यूपाई करे, वो मैटर होता था। Anything which occupy space and has mass is called matter. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, मैटर की स्टेट्स को देखेंगे। तो जनरली हमारे पास जो मैटर होता है उसकी कितनी स्टेट्स होती है? थ्री स्टेट्स होती है। क्या क्या होती है? Solid, liquid and gas. Generally तो थ्री होती है, वैसे फाइव भी होती है, वो आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे। कौन कौन सी होती है वो? Solid, liquid, gas, plasma and Bose Einstein condensate. ठीक है, ये जो दो स्टेट्स होती है ये आप हायर क्लास में पढ़ोगे। अभी इसको मैंने डिस्कस किया तो ये सारी की सारी आपके दिमाग के पार जाएंगी, सर के ऊपर से चले जाएंगी। ठीक है, स्टार्ट करते हैं स्टेट्स ऑफ मैटर। अब मैटर को आपने देखा था, आपने बोला कि जो कुछ आपको दिख रहा है आसपास, पेन, पेंसिल, बुक, नोटबुक, पेड़ पौधे, पत्थर हैं, स्टैंड का पार्टिकल, वाटर की ड्रॉप, हमने क्या कहा था, ये सारी की सारी चीजें पार्टिकल्स हैं, ये सारी की सारी चीजें मैटर है। अब बात क्या आती है कि मैटर की स्टेट क्या है, किसको आप किस स्टेट के अंदर डालोगे, है ना। हमने बोला पेन देख रही हूँ मैं, तो इस पेन को किस किस स्टेट के अंदर डालोगे, इसकी स्टेट कैसे डिस्कस करोगे, कैसे बताओगे कि ये सॉलिड है, कैसे बताओगे कि वाटर लिक्विड है। ठीक है, तो हमने क्या करा, अपने आसपास की चीजों को देखा और हमने ऑब्जर्व किया कि भाई वाटर मैं बोलूंगी तो आपके माइंड में स्ट्राइक करेगा कि वाटर जैसी जितनी चीजें हैं वो लिक्विड स्टेट के अंदर जाएंगी। जैसे मैं आपको बोलूंगी कि पेन है, पेन क्या होता है, हार्ड है, सॉलिड है, तो पेन जैसी जितनी चीजें बताऊंगी तो आप बोलोगे कि ये इस कैटेगरी के अंदर आ गई। ठीक है, फिर मैं बोलूंगी ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, तो बोलोगे अरे ये तो गैसेस हैं, तो आपको इसको गैस वाली कैटेगरी के अंदर डाल दोगे। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, अपने आसपास की चीज़ों को लेते हैं, उसकी ऑब्जर्वेशंस करते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, स्टेट को थ्री पोर्शन में डिवाइड कर देते हैं, थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। क्या क्या? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। अब बात आती है सॉलिड की। सॉलिड क्या है, है ना? हम बोलते हैं ना यार ये तो कितना सॉलिड बंदा है। सॉलिड बंदा मतलब कठोर, ठीक है, हार्ड, रिजिड जिसे बोलेंगे, वो क्या होता है? सॉलिड। सॉलिड नाम सुनते ही क्या आता है कि हार्ड, है ना? सॉलिड मतलब हार्ड, और हम बोल सकते हैं रिजिड। देखो हार्ड, कोई चीज हार्ड है तो उसको हम बोलेंगे सॉलिड है। मेटल्स हार्ड होते हैं, आयरन हार्ड होता है, लोहा हार्ड होता है ना, तो हम बोलेंगे ये क्या है, सॉलिड है। अब बात आती है रिजिड क्या होता है। रिजिड वो चीज होती है जो अपनी शेप को चेंज नहीं होने देते हैं। क्या होता है रिजिड? जो अपनी शेप को चेंज नहीं होने देते उसको बोलते हैं रिजिड, ठीक है। एग्जाम्पल्स ले लो आप, कितने एग्जाम्पल्स ले लो सॉलिड के, तो पेन, पेंसिल, बुक, नोटबुक, पेड़ पौधे, लकड़ियां, है ना, अलमारी, कुर्सी, मेज, ये सारी सारी चीजें क्या है, सॉलिड है, है ना। इनकी क्या है, फिक्स शेप है, बिल्कुल सही बात है। अब पेन की शेप तो यही रहेगी, अब इसको बुक की तरह तो बना नहीं सकते हो, है ना। तो क्या है, जिनकी शेप क्या होती है, फिक्स होती है, वो क्या होता है हमारे पास, सॉलिड होते हैं। क्लियर हो गई बात। अब बात आती है लिक्विड की। लिक्विड वर्ड बोलते ही आपके माइंड में क्या स्ट्राइक होता है? अब ये मत बोलना कि लिक्विड बोलते ही हमारे दिमाग में चाय आ जाती है, ना ना ना, ठीक है। जो वाटर होता है वो लिक्विड है, मतलब जो, जो भी चीज फ्लो कर सकती है ना, जो चीज क्या करेंगी, फ्लो करेंगी, उसको बोलते हैं लिक्विड बोलेंगे हमको, ठीक है। लिक्विड के एग्जाम्पल्स ले लो, मिल्क ले लो, टी ले लो, कॉफी ले लो, कोल्ड ड्रिंक्स ले लो, वाटर ले लो, ये सारी की सारी चीजें क्या इसके एग्जाम्स, एग्जाम्पल्स है लिक्विड के। अब बात आती है गैस। गैस जो हम एयर के अंदर जितनी गैसेज हैं जिससे हम सांस ले रहे हैं, ऑक्सीजन होगी, एनवायरनमेंट के अंदर कौन कौन सी गैसेज है, सी ओ टू, नाइट्रोजन गैस है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें किस कैटेगरी के अंदर जाएंगी, गैस वाली कैटेगरी के अंदर जाएंगी। अब हम क्या करेंगे कि मतलब कुछ ना कुछ तो प्रॉपर्टीज होंगी ना इनकी, जिसके आधार पे हम कह रहे हैं कि ये सॉलिड है, ये लिक्विड है। तो हम वन बाय वन सबकी क्या करेंगे, प्रॉपर्टीज को डिस्कस करेंगे। पहले स्टार्ट करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स। सॉलिड्स की क्या करेंगे हम, प्रॉपर्टीज को डिस्कस करेंगे। मतलब प्रॉपर्टीज मतलब अगर आपने देखा किसी मैटर के अंदर ये प्रॉपर्टीज हैं, आप चेक करोगे, आपने पानी ले लिया और क्या ले लिया, पेन ले लिया, आप चेक कर रहे हो कि इसके अंदर ये प्रॉपर्टीज हैं सॉलिड वाली, तो ये सॉलिड है। अगर इसके अंदर लिक्विड वाली प्रॉपर्टीज है तो वो लिक्विड है, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, इनकी प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे। अब बात आती है सॉलिड की।
सॉलिड की पहली प्रॉपर्टी क्या बोलते हैं कि सॉलिड की डेफिनेट शेप होगी और फिक्स्ड वॉल्यूम होगा। ठीक है, क्या बोला? Definite shape and fixed volume. अब देखो मैं दोबारा से बोलती हूँ कि मैंने पेन लिया, अब मैं इसकी शेप चेंज करने की कोशिश कर रही हूँ, इसकी शेप चेंज हो जा, क्या चेंज होगी? आपको ये मत बोलने लग जाए ना इसको तोड़ दो बीच में से इसकी वी शेप बना दो, नहीं नहीं, बिना तोड़े, बिना तोड़े इसको क्या करना है, इसकी शेप चेंज करनी है। कोई इसकी शेप चेंज कर सकता है बिना तोड़े? नहीं कर सकता। बिना मेल्ट करे इसकी शेप को हम चेंज नहीं कर सकते, है ना, नहीं कर सकते। तो क्या होगा हमारे पास, सॉलिड के पास क्या होती है, डेफिनेट शेप होती है, उसका वॉल्यूम भी फिक्स्ड होता है। क्लियर होगी बात? अब बात, चलो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ। एक रबड़ बैंड है हमारे पास, ठीक है, उसको हमने खींचा, हमने बोला कि रबड़ बैंड क्या एक सॉलिड है, और हमने ये बात भी बोली है कि जो सॉलिड्स होते हैं उनकी क्या होती है, शेप फिक्स होती है। तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, रबड़ बैंड एक सॉलिड है और उसको हम खींचते हैं तो उसको हम, उसकी क्या जो है, जो उसकी शेप है वो चेंज होती है या फिर नहीं होती है? बताओ, सोचो। एक रबड़ बैंड को हमने स्ट्रेच करा तो आप बताओ उसकी शेप चेंज हुई या फिर नहीं हुई? और मैंने बोला है कि रबर बैंड एक सॉलिड है, आप बोलोगे बिल्कुल होती है, शेप तो चेंज हो जाती है, पहले छोटा सा रबड़ बैंड होता है उसको खींचते वो लंबा हो जाता है, है ना। अभी दोनों बात कॉन्ट्राडिक्ट कर गई। आप बोलोगे मैम अभी तो आप ऐसे कह रहे थे कि सॉलिड की शेप चेंज नहीं हो सकती और आप बोल रहे हो रबड़ सॉलिड है तो उसकी शेप चेंज कैसे होगी? भाई आप ये तो देखो ना उसकी शेप चेंज कब हुई है, जब हमने उसमें क्या करा, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करा है, हमने क्या किया उसमें फोर्स लगाया ना, उसको फोर्स लगा के खींचा हमने तो उसकी शेप चेंज हुई। जैसे ही हम उस फोर्स को खत्म कर देंगे तो वो क्या होगा, अपनी वापस ओरिजिनल स्टेट के अंदर आ जाएगा। ठीक है, तो शेप चेंज, फिक्स शेप का मतलब ये नहीं है कि आप उसको एक्सटर्नल एनर्जी के बाद उसकी शेप चेंज नहीं कर सकते हो, है ना। देखो जैसे आयरन वगैरह होता है, आयरन होता है, आयरन से इतनी सारी चीजें बनती है। अब लोहे को आप नॉर्मली तो आप उसकी शेप चेंज नहीं कर सकते, उसको पहले तोड़ना पड़ेगा, मेल्ट करना पड़ेगा, तब जाके अलग अलग शेप्स बनती है। ठीक है, क्लियर होगी बात आपको? एक्सटर्नल फोर्स लगाने के बाद तो हम शेप चेंज कर सकते हैं, पर जनरली उसकी शेप चेंज नहीं होती, वो अपनी शेप को चेंज नहीं होने देते हैं। तो क्या होगा, solids have definite shape and fix volume. चलो एक क्वेश्चन और पूछती हूँ मैं आपसे। आपके पास चीनी है, ठीक है, आपने बोला चीनी को मैंने ए, क्या करा, एक गिलास में डाल दिया, एक मैंने एक डिब्बे में डाल दिया, ठीक है, जार में डाल दिया। तो आप बताओ डिफरेंट टाइप के कंटेनर्स में डाल दिया मैंने एक किलो चीनी को, आप बोलोगे कि चीनी को जिस बर्तन में डाल रहे हैं उसकी शेप वैसी हो जा रही है, है ना। जार में डाला तो जार की शेप की हो गया, और हमने कटोरी के अंदर डाला तो कटोरी की, की शेप का हो गया, और गिलास के अंदर डाला तो गिलास की शेप का हो गया। पर ये तो देखो कि जो इंडिविजुअल चीनी का दाना है ना, है ना, इंडिविजुअल जो चीनी का दाना है, क्रिस्टल है चीनी का, वो क्या है, वो तो स्क्वायर शेप का ही है, उसकी शेप तो चेंज नहीं हुई है। उसको आप चाहे अपने हाथ में ले लो, चाहे प्लेट में रख लो, या किसी बर्तन के अंदर डालो, किसी जार के अंदर डालो, उसकी इंडिविजुअल शेप तो वही रहेगी ना, है ना। तो ये आपको बिल्कुल नहीं माइंड में रखना है कि उसकी शेप चेंज हो रही है, उसकी शेप चेंज नहीं हो रही है, क्योंकि जो हमारे पास इंडिविजुअल शुगर है उसकी शेप हमारे पास स्क्वायर शेप की ही रह रही है। ठीक है, क्लियर होगी बात? मुझे नहीं लगता आपको पहले पॉइंट में कोई डाउट होगा। अब दूसरी बात आती है, जो हमारे पास सॉलिड्स होते हैं उनके बीच में बहुत कम स्पेस होता है। ये देखो, ये एक सॉलिड है, इनके अंदर सॉलिड है क्या, हमारे पास एक मैटर ले लिया हमने, हमने बोला इनके बीच के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं ना, इनमें जो पार्टिकल्स होते हैं इनके पास बहुत कम स्पेसिंग होती है, या फिर हम बोल सकते नेग्लिजिबल भी बोल सकते हैं हम। ठीक है, ये बहुत क्या होते हैं, क्लोज क्लोज बाइंड होते हैं, इनकी स्पेसिंग क्या होती है, मिनिमम होती है। ये आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा, ये देखो ये सॉलिड है, ये सॉलिड के पार्टिकल्स हैं जो अरेंज हो रखे हैं। तो आप देखो इनके बीच में आपको कोई स्पेस दिखाई दे रहा है, बहुत मिनिमम स्पेस, एकदम ऐसा बाइंड हो रहा है कि इनके बीच में कोई हमको स्पेस नहीं दिखाई दे रहा, कोई स्पेस नहीं है, देखो कोई स्पेस नहीं है यहाँ पे। ठीक है, तो हम क्या बोल सकते हैं दूसरा पॉइंट, जो सॉलिड होते हैं, सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस क्या होता है, मिनिमम होता है। क्लियर होगी बात? नेक्स्ट पॉइंट बोलता है the force of attraction between between the particle is maximum. ठीक है, अब देखो जो उसके पार्टिकल्स है वो बहुत पास पास है। ठीक है, बहुत बहुत पास पास है, मतलब उनके बीच में कोई स्पेस नहीं है। अब जो चीज पास है तो ऑब्वियस सी बात है उसमें अट्रैक्शन तो होना ही होना है, है ना। अब देखो बिल्कुल पार्टिकल्स पास पास है, इनके बीच में कोई स्पेस नहीं है, इनके बीच में कोई स्पेस नहीं है तो इनके अंदर क्या होगा, इनका अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, इनका अट्रैक्शन मैक्सिमम हो जाएगा। ये क्या करेंगे, बहुत अच्छे फोर्स के साथ क्या करेंगे, बाइंड करके रखेंगे। क्लियर होगी बात? तो आपको मुझे लगता नहीं थर्ड पॉइंट में भी कोई डाउट होगा। First point, second point, third point clear हो गया आपको। ठीक है, फोर्थ पॉइंट बोलता है हमको कि हमारे पास इनके इनकी जो मूवमेंट होगी ना वो क्या होगी, मिनिमम होगी। अब नॉर्मल सी बात है, किसी भी चीज को मूवमेंट करने के लिए, मोशन में लाने के लिए, घूमने फिरने के लिए जगह चाहिए। अब आप पहले तो आपने ऐसे बोल दिया कि जगह ही नहीं है इसके पास, है ना, हमने बोला ना इसके बीच में स्पेस नहीं है। अगर स्पेस ही, ही नहीं है और ये अट्रैक्ट करके रख रहे हैं तो मूवमेंट कैसे करेंगे? ये बेचारे फंसे फंसे हैं, एकदम फंसे फंसे हैं ना, इनके पास जगह ही नहीं है मूवमेंट करने के लिए, तो ये मूवमेंट भी नहीं करते। जो सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं वो मूवमेंट शो नहीं करते, क्योंकि इनके पास ना तो स्पेस है और ये क्या करते हैं, अपने पार्टिकल्स को अट्रैक्ट करके रखते हैं, जिसकी वजह से इनके जो पार्टिकल्स वो पीछे पीछे रहते हैं, वो मोशन में नहीं आ पाते, इधर उधर घूम नहीं सकते हैं। क्लियर होगी बात? ठीक है, फोर्थ पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। अब बात आती है फिफ्थ पॉइंट की। देखो ये सबसे बेस्ट पार्ट, देखो आपको सबको सबने देखा होगा ये, दे आर लीस्ट कंप्रेसिबल, है ना। आप सॉलिड्स को कंप्रेस कर सकते हो, आप कोशिश करो, दीवार क्या एक सॉलिड है, उसको धक्का लगाओ, उसको कंप्रेस करो, पिचकाने की कोशिश करो, क्या आपको लगता है आपके पिचकाने से दीवार पिचक जाएगी? ऐसा नहीं होगा, नहीं पिचकेगी। मैं इस कोशिश कर रही हूँ कि पिचक जाए भाई, पिचक जा पिचक जा, नहीं पिचकेगा ये, है ना, नहीं कंप्रेस होगा। क्यों नहीं कंप्रेस हो रहा है ये बताओ?
क्योंकि ये तो ऑलरेडी कंप्रेस्ड है ना। हमने बोला कि जो उसके पार्टिकल्स है, सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस नहीं है, वो अट्रैक्ट करके रखते हैं, मोशन के लिए जगह नहीं है। जो ऑलरेडी अट्रैक्ट है, पास में है, तो क्या कंप्रेस करोगे, कंप्रेस चीज को भी क्या कंप्रेस करोगे, समझ में आई ये बात? तो जो हमारे पास सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं या फिर सॉलिड होते हैं, वो क्या होते हैं, इनकम्प्रेसिबल होते हैं, उनको हम कंप्रेस नहीं कर सकते हैं। चलो ये बात तो क्लियर होगी कि हम उसको कंप्रेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन पूछती हूँ आपसे, फोम देखी सबने, स्पंज बोलते हैं जिसको, जैसे कि आपने कोई फोम वगैरह देखी होगी ना, फोम जैसे कि वो आ, कैसे बताऊं आपको, तकिया वगैरह के अंदर घुसी होती है जो फोम होती है, वो देखा होगा आपने, उसको स्पंज बोलते हैं। वो क्या कंप्रेसिबल है, है तो वो सॉलिड, आप बोल रहे हो उसको सॉलिड भी बोल रहे हो और वो कंप्रेसिबल भी है, तो अभी फिर से ये बात कॉन्ट्राडिक्ट कर गई है ना, कॉन्ट्राडिक्ट कर गई। आप बोल रहे हो मैम ये सॉलिड है और आप बोल रहे हो कंप्रेस भी हो रहा है, और अभी आपने कहा था कि सॉलिड कंप्रेसिबल नहीं है। पर ये बात देखो ना, उसके अंदर जो स्पंज होता है उसके अंदर क्या होता है, एयर घुसी हुई होती है उसके अंदर, जब उसको कंप्रेस करते हैं तो वो नहीं पिचकता, उसके अंदर सिर्फ वो जो एयर है वो बाहर निकलती है, ठीक है। तो इसको भी हम सॉलिड के अंदर ही कंसिडर करेंगे। क्लियर होगी बात? ओके, पांच पॉइंट क्लियर हो गया आपको, क्या क्या, कि फिक्स शेप होगी, वॉल्यूम भी फिक्स रहेगा, ठीक है, इनके स्पेस मिनिमम होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा और मूवमेंट मिनिमम होगी और लेस कंप्रेसिबल होंगे या फिर बोल सकते हैं इनकम्प्रेसिबल होंगे। अब बात आती है हमारी their rate of diffusion is least. बात आती है डिफ्यूजन क्या होता है। मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर के अंदर बताया था, दो या दो से ज्यादा मैटर लेने हैं, वो भी different matter, two और मोर डिफरेंट मैटर्स की जो इंटरमिक्सिंग होती है उसको बोलते हैं डिफ्यूजन, ठीक है। मैंने एक एग्जांपल लिया था इसका, नील वाला एग्जांपल लिया था, आपको याद होगा। हमने क्या कहा था, हमने एक वाटर लिया था, एक बीकर के अंदर हमने क्या लिया, यहाँ पे हमने लिया वाटर, ठीक है, ये है वाटर, देखो ये वाटर है, और हमने इसमें क्या करी थी, इंक डाली थी, ब्लू कलर की हमने इंक डाली थी, ये डाल गई, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था, ये क्या हमारे पास वाटर, क्या हमारे पास लिक्विड है, और ये इंक क्या हमारे पास सॉलिड फॉर्म में है। दो बात तो क्लियर हो गई ऐसे। हमने क्या, दो या दो से ज्यादा मैटर लेने हैं, तो एक मैटर ये हो गया, दूसरा मैटर ये हो गया, और डिफरेंट टाइप के लेने हैं, दोनों डिफरेंट टाइप के हैं, एक सॉलिड स्टेट में है, एक लिक्विड स्टेट में है। इन दोनों की क्या करनी है, अब हमको इंटरमिक्सिंग करवानी है, और इंटरमिक्सिंग करवा इंटरमिक्सिंग खुद हो जाएगी इनकी, है ना। हमने कहा था थोड़े टाइम बाद देखेंगे तो पूरा का पूरा पानी क्या हो जाएगा, अभी जो ये पानी मैंने रेड से शो करा, अभी पूरा पानी क्या हो गया, ब्लू हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, इनका डिफ्यूजन हो गया। जो हमारे पास वाटर के पार्टिकल्स थे और जो हमारे पास सॉलिड के पार्टिकल्स थे वो दोनों के दोनों के आगे आपस में मिक्स हो गए, उनकी इंटरमिक्सिंग होगी, और जो उनके पास पार्टिकल्स थे उनके पास जो इंक के पार्टिकल्स थे ना उनके पास जगह मिलेगी मूवमेंट करने के लिए, है ना, घूमने फिरने के लिए। ये पानी था, इंक आया, इंक के पार्टिकल्स को पानी के अंदर बहुत सारी जगह मिली कि मैं तो यहाँ भी जा सकता हूँ भाई, यहाँ भी जा सकता हूँ, तो मैं बीच बीच में क्यों जाऊँ। उसको थोड़ी थोड़ी देर बाद आती है बात समझ में कि तू यहाँ यहाँ क्यों बैठा है, तू तो इधर भी जा सकता है, तो वो हर जगह घूमने चला जाएगा। तो इससे क्या होगा, पूरा का पूरा वाटर क्या हो जाता है, ब्लू हो जाता है। और ये प्रोसेस आपको शो करता है डिफ्यूजन का। ठीक है, क्लियर होगी बात डिफ्यूजन। अब इन्होंने बोला कि सॉलिड के अंदर डिफ्यूजन लीस्ट होता है। देखो डिफ्यूजन की कंडीशन क्या है, अब सॉलिड अकेला सॉलिड कैसे डिफ्यूजन करेगा, समझ रहे हो बात। और बस आपने बोला उसके पास स्पेस भी नहीं है, अब डिफ्यूजन के लिए आपको स्पेस तो चाहिए, है ना, कोई पार्टिकल आएगा उसको स्पेस तो चाहिए ना घूमने फिरने के लिए, जब वो घूमेगा फिरेगा तभी तो डिफ्यूज होगा, डिफ्यूज मतलब फैलना, तभी वो फैलेगा चारों तरफ। तो अब सॉलिड के पार्टिकल्स के पास जगह ही नहीं है, वो अट्रैक्ट करके रखते हैं अपने पार्टिकल्स को, वो मूवमेंट नहीं शो कर सकते, और जो चीज मूवमेंट शो नहीं करेगी तो उसका डिफ्यूजन तो ऑब्वियस सी बात है लिस्ट होना ही होना है। यहाँ पे हम वर्ड यूज कर रहे हैं मिनिमम, लिस्ट, नेग्लिजिबल, तो हम ये वर्ड्स इसलिए यूज कर रहे हैं कि कोई भी चीज मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं होती ना, अब हम ऐसे बोल दें कि कंप्रेस हो ही नहीं सकता तो ऐसे तो गलत हो जाएगा, इसलिए हम वर्ड यूज करें मिनिमम, मैक्सिमम। ठीक है, क्लियर हो गया आपको, सॉलिड्स के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। पहले फिक्स्ड शेप होगी, फिक्स्ड वॉल्यूम होगा, ठीक है, इनके जो स्पेस होगा वो मिनिमम होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होगा, इनके पास मूवमेंट करने के लिए जगह नहीं होगी और लेस कंप्रेसिबल होंगे, या फिर हम बोल सकते हैं कि इनकम्प्रेसिबल होंगे, और हमारे पास इनका जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो भी क्या होगा, लिस्ट होगा। चलिए नेक्स्ट पर नेक्स्ट स्लाइड्स में चलते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड्स। अब हम पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड्स। लिक्विड्स की प्रॉपर्टीज के बारे में क्या समझते हैं आप? लिक्विड मतलब मैंने आपको बताया था लिक्विड दिमाग में आता ही क्या होता है, फ्लो, फ्लो याद आता है हमको, है ना। तो जैसे हमने उसके पॉइंट्स डिस्कस करे वैसे हम क्या करेंगे, लिक्विड के पॉइंट्स को भी हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। पहले हमने उसमें क्या डिस्कस की थी, शेप, तो लिक्विड की यहाँ शेप डिस्कस करेंगे। देखो लिक्विड है, वाटर लिया आपने, अब मैंने बोला वाटर को ले लिया आपने एक बीकर के अंदर या फिर एक ग्लास के अंदर लिया, उस पानी को आपने क्या करा, उसमें किसी कटोरी में डाल दिया, तो आप देखोगे दोनों की शेप चेंज हो जाए हो जाएगी। मतलब लिक्विड ऐसी चीज होती है जिसको जिस कंटेनर के अंदर डालोगे वो उसी की शेप ले लेगी, ठीक है। तो मतलब उसकी जो शेप है ना लिक्विड की वो फिक्स नहीं है, पर उसका वॉल्यूम फिक्स है, है ना, क्योंकि वॉल्यूम देखो कैसे फिक्स है। अब मैंने बोला फिफ्टी एम एल वाटर था, फिफ्टी एम एल वाटर glass के अंदर डाला और वही फिफ्टी एम एल वाटर कटोरी के अंदर डाला, ठीक है, तो वॉल्यूम तो सेम ही रहेगा ना, वो फिफ्टी एम एल ही रहेगा, ये तो है नहीं कि ग्लास के अंदर फोर्टी हो जाएगा और कटोरी के अंदर सिक्सटी एम एल हो जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। तो जो उसका वॉल्यूम है, वॉल्यूम तो फिक्स रहता है लिक्विड्स का, पर जो उसकी शेप होती है वो क्या हो जाती है, चेंज होती रहती है। जिस बर्तन में डालेंगे वो उसी बर्तन की क्या ले लेगा, शेप ले लेगी, ठीक है, क्लियर होगी बात। तो पहला पॉइंट पढ़ो, liquids have no definite shape, उसकी डेफिनेट शेप नहीं है।
Have fixed volume, पर उसका जो वॉल्यूम है क्या है, वो फिक्स्ड है, ठीक है। पहली बात क्लियर होगी। Liquid take the shape of the container, क्या करेंगे लिक्विड्स, वही शेप ले लेंगे जो कंटेनर का होगा। अब दूसरी बात आती है कि हमने बोला कि उसकी जो है शेप है वो फिक्स्ड नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब ये क्या है, रिजिड भी नहीं होगा। मैंने कहा रिजिड वो होता है जो अपनी शेप को चेंज नहीं होने देता है, ये तो अपने शेप को चेंज होने दे रहा है, तो जो हमारे पास लिक्विड्स होंगे वो रिजिड नहीं होंगे, हार्ड नहीं होंगे, तो ये क्या करेंगे, फ्लूइडिटी शो करेंगे, मतलब फ्लो शो करेंगे कि ये फ्लो करते हैं, ठीक है। लिक्विड्स हमेशा क्या करते हैं, फ्लो करते हैं। दूसरी बात आती है अब स्पेस की, ठीक है। हमने बोला था सॉलिड्स में बहुत कम स्पेस होता है या फिर मिनिमम स्पेस होता है, पर जो लिक्विड्स होते हैं, लिक्विड्स के अंदर सॉलिड्स के कंपेयर में थोड़ा सा ज्यादा स्पेस होता है। ये देखो उसके तो बिल्कुल पार्टिकल्स देखो पहले वाले स्लाइड्स में बिल्कुल पास पास थे, अब इसमें देखो इसमें थोड़ा फिर भी थोड़ा सा बहुत स्पेस है इनके बीच में, इनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेस है, ये मूवमेंट भी कर सकते हैं थोड़ा सा, है ना, कर सकते हैं ना। जिसके पास स्पेस है वो थोड़ा बहुत क्या करेगा, मोशन शो करेगा, थोड़ा घूमने फिरने चले जाएगा शाम को, है ना, इवनिंग वॉक में चला जाएगा ये, ठीक है। क्लियर हुई बात? क्या बोला मैंने, the space between the particle is intermediate. अब हम लिक्विड के अंदर जो चीज पढ़ेंगे वो इंटरमीडिएट की टर्म में पढ़ेंगे, क्योंकि सॉलिड से थोड़ी सी ज्यादा और गैस से थोड़ी सी कम, तो मतलब बीच की स्टेट होगी ना, तो बहुत ज्यादा होते हैं ना बहुत कम होते हैं, तो क्या होती है इनकी स्टेट इंटरमीडिएट होती है, ठीक है। तो इनका जो स्पेस होता है, ये मान लो ये लिक्विड है, लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं इनके बीच में स्पेस क्या होता है, इंटरमीडिएट होता है, ठीक है। अब इनके बीच का स्पेस इंटरमीडिएट है तो इनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ये इसको अट्रैक्ट करने की जो कैपेसिटी होगी, टेंडेंसी होगी इनकी, वो भी क्या होगी, इंटरमीडिएट होगी। सॉलिड्स में क्या थी, बहुत ज्यादा थी क्योंकि बिल्कुल पार्टिकल्स पास पास है, उनके पास स्पेस नहीं था। पर यहाँ पे देखो इनके पास थोड़ा बहुत स्पेस है, इंटरमीडिएट स्पेस है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी क्या हो जाएगा इनका, इंटरमीडिएट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका देखो थर्ड पॉइंट पढ़ो, the force of attraction between the particle is intermediate, ठीक है। तो इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो गया, इंटरमीडिएट हो गया। अब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंटरमीडिएट हो गया तो इनकी जो मूवमेंट होगी, है ना, इनके पास थोड़ा थोड़ा थोड़ी जगह है, थोड़े थोड़े बस इधर घूम सकते हैं, थोड़े इधर जा सकते हैं, थोड़ा इधर जा सकते हैं ये, ठीक है। तो इनका जो मूवमेंट होगा वो भी क्या हो गया, इंटरमीडिएट हो जाएगा। मैंने कहा था लिक्विड्स के अंदर सारी चीजें क्या होगी, इंटरमीडिएट होगी, क्लियर होगी। तो the movement of the particle is intermediate. इनके पास थोड़ा सा स्पेस है, थोड़ा सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, तो थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा घूम फिर भी आएंगे, है ना, अपने आसपास के एरिया में घुमाएंगे बस ये, ठीक है। अब फिफ्थ पॉइंट आता है, दे आर लेस कंप्रेसिबल, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा ज्यादा स्पेस है सॉलिड के कंपेयर में, स्पेस है पर थोड़ा सा ज्यादा है सॉलिड के कंपेयर में, तो स्पेस मतलब कंप्रेस करने के लिए आपको जगह तो चाहिए ना। अब देखो कोई चीज कंप्रेस कब होगी, जब वो क्या होगी, थोड़ी सी दूर दूर होगी, दूर दूर होगी तभी तो उसको पिचका सकते हो आप, है ना। तो इसमें थोड़ा बहुत स्पेस है तो ये थोड़े क्या है, लेस कंप्रेसिबल है, ठीक है। और वो वाले तो बिल्कुल ही इनकम्प्रेसिबल थे सॉलिड्स वाले। क्लियर होगी बात भी आपको। जैसे कि आप देखा होगा इसका एग्जाम्पल, आप कहीं जाते हो, आपका बैग पैक होता है, स्टार्टिंग में क्या होता है, एकदम पहले तो आप वैसे रख देते हो कपड़े बिल्कुल, फिर देखते हो यार दो तीन कपड़े और डाल लेते आप तो जगह ही नहीं बची, तो आप क्या करते हो उस बैग को कंप्रेस करते हो ना। कंप्रेस क्यों करते हो आप, ताकि आप थोड़ा सा वॉल्यूम इंक्रीज कर सको, है ना। तो क्या करना है आपको, आप बैग को कंप्रेस करते हो, बैग कंप्रेस तभी हो पाएगा जब उसके पास थोड़ा बहुत स्पेस होगा। अगर बिल्कुल पहले से ही वो ठुके हुए हैं, बिल्कुल भरे हुए हैं, तब तो आप उसको कंप्रेस भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये क्या होता है, दे आर लेस कंप्रेसिबल, क्योंकि इनके पास थोड़ा ही स्पेस होता है। अब बात आती है their rate of diffusion is more than solids. Rate of diffusion इनका सॉलिड से ज्यादा होता है, सॉलिड से तो सबका ही ज्यादा होता है, है ना। अब रेट ऑफ डिफ्यूजन मैंने आपको बताया था क्या, आपको इंटरमिक्सिंग करनी है दो मैटर की, ठीक है। तो वो क्या होता है हमारे पास डिफ्यूजन होता है। एग्जाम्पल लिया था मैंने आपको पहले वाला एग्जाम्पल, दोबारा से देखो एक बार, देखो ये जो एग्जाम्पल लिया था इसमें क्या हो रहा है, सॉलिड और लिक्विड, सॉलिड और लिक्विड का इंटरमिक्सिंग कर रहे हैं हम, और लास्ट में हमको मिल क्या रहा है, लास्ट में लिक्विड ही तो मिल रहा है हमको, है ना, लिक्विड ही मिल रहा है। तो यही बोला इसमें। तो डिफ्यूजन मतलब इसमें क्या होगा लिक्विड्स के अंदर, ये देखो सॉलिड प्लस लिक्विड जब डिफ्यूज करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, लिक्विड ही मिलेगा। इसको आप एग्जाम्पल, वही वाला एग्जाम्पल मैंने बोला, पानी ले लिया बीकर के अंदर, उसमें हमने इंक डाली, वो क्या सॉलिड था, वाटर क्या था, लिक्विड था, उन दोनों की इंटरमिक्सिंग हुई तो हमें क्या मिला, पानी ही मिला, पर ब्लू कलर का पानी मिला। तो ठीक है, इन दोनों को डिफ्यूज करके लिक्विड ही मिलेगा। अगर जब हमारे पास गैस, अगर गैस डिफ्यूज होती है किसके साथ, लिक्विड के साथ, तो भी क्या बनता है, लिक्विड ही बनता है, ठीक है। देखो इसका एग्जाम्पल बताती हूँ। आपने देखा होगा कि पानी के अंदर ऑक्सीजन घुली होती है ऑलरेडी, है ना, तभी तो जो हमारे पास एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो सांस ले पाते, रह पाते पानी के अंदर। तो एनवायरनमेंट की गैस पानी के अंदर मिक्स हो रही है, मतलब गैस भी एक मैटर है, जो पानी है वो लिक्विड है वो भी एक मैटर है, दो डिफरेंट टाइप के मैटर्स का इंटरमिक्सिंग कर रहे हैं हम, तो वहां पे भी क्या, तो उससे अल्टीमेटली लास्ट में तो है तो वाटर ही, ये तो ना गैस बन गया, वाटर नहीं होगा। तो गैस को लिक्विड में मिक्स करेंगे तो भी हमें क्या मिलेगा, लिक्विड मिलेगा, है ना। एक सा एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि जो पानी में रहने वाले एनिमल्स होते हैं उनके अंदर वो सांस कैसे लेते हैं, जो एनवायरनमेंट की O2 होती है, मतलब ऑक्सीजन वाटर के अंदर डिसॉल्व होती है, उसी से वो कहते हैं वहां पे रह पाते हैं, जीवित रह पाते हैं, ठीक है। क्लियर हो गई बात।
तो जो इसका डिफ्यूजन है, लिक्विड का जो डिफ्यूजन है वो सॉलिड से थोड़ा ज्यादा होता है, क्योंकि इसके पास थोड़ा सा स्पेस होता है। जिसके पास स्पेस है वो मूवमेंट करेगा, जो मूवमेंट करेगा और वही क्या करेगा, डिफ्यूजन शो करेगा। क्लियर होगी बात? ये सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे आपके लिक्विड के। क्या बताया मैंने, लिक्विड में शेप फिक्स नहीं रहेगी, अगर शेप फिक्स नहीं है तो ये क्या हो गया, रिजिड नहीं होंगे, तो क्या बन जाएंगे, फ्लो करेंगे, फ्लूइडिटी शो करते हैं ये। इनका वॉल्यूम तो फिक्स रहेगा, इनके पास जो स्पेस है वो इंटरमीडिएट रहेगा। स्पेस इंटरमीडिएट है तो इनके जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी इंटरमीडिएट, और जो इसकी मोशन के लिए मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स है वो भी इंटरमीडिएट, और जो ये क्या होंगे, थोड़े से लेस कंप्रेसिबल होंगे, और इसके बाद जो उनका रेट ऑफ डिफ्यूजन होगा सॉलिड्स के कंपेयर में थोड़ा सा ज्यादा होगा। क्लियर होगी बात? अब नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, प्रॉपर्टीज ऑफ गैसेस। अब बात आती है गैस की, ठीक है। जैसे हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी सॉलिड्स की, लिक्विड्स की, वही सारे पॉइंट्स हम गैस के अंदर भी हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। अब गैस के एग्जांपल्स आपको पता ही होंगे, S two O, hydrogen gas, nitrogen gas, C O two, है ना, सी ओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सारे के सारे एग्जांपल्स है किसके, गैस के। अब हमने बोला कि जो गैस होती है उसकी शेप फिक्स होगी या फिर नहीं होगी, बताओ? नहीं होगी। और तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, उसका वॉल्यूम भी फिक्स्ड। देखो वॉल्यूम तो सबका ही फिक्स होना चाहिए। Gases occupy the whole space of the container, ठीक है। गैस ऐसा नहीं कि आधा अधूरा भरेंगे, जिस कंटेनर के अंदर गैस फिल करेंगे ना उसको पूरा फुल भरना पड़ता है, ठीक है। आप एक एग्जांपल ले लो। और जो हमारे पास गैसेस होती हैं वो हमेशा कंप्रेस्ड फॉर्म में यूज की जाती हैं, ठीक है। जो हमारे पास गैस होता है ना, जो हमारे पास गैस है, इनके पार्टिकल्स बहुत दूर दूर होते हैं ना, बहुत दूर दूर होते हैं, देखो बहुत दूर दूर होते हैं, ये देखो। सेकंड पॉइंट यही है हमारा, the space between the particle is maximum. ये देखो, ये मान लिया हमने गैस है, मतलब बैलून है, इसके अंदर गैस होती है बैलून के अंदर, और ये लीक हुई तो देखो इनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेसिंग देखो कितनी सारी है, ये एक इधर है, एक इधर है, एक इधर, एक इधर। तो इनके पास जो गैस के पार्टिकल्स होते हैं ये क्या होते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं, इनके पास बहुत सारा स्पेस होता है। अब देखो बहुत सारा स्पेस है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो बहुत कम हो जाएगा। अब इतनी दूर, इतनी दूर जो चीज है उसको मैं कैसे अट्रैक्ट करूंगी अपनी तरफ, नहीं कर पाऊंगी। जो पास में उसको तो मैं चुप, कुछ भी बहला फुसला के बोल लूंगी, बुला लूंगी, उसको अट्रैक्ट कर लूंगी। पर जो दो चीजें दूर दूर है वहां पे क्या हो जाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वहां पे क्या हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा। अब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मिनिमम हो गया, स्पेस ज्यादा है, भाई इतना स्पेस है ना, वो बोलते हैं मैं इधर घूमूंगा कभी इधर घूमूंगा, मतलब बिल्कुल फैल फैल के घूमते हैं वो, ठीक है। उनकी जो मूवमेंट होती है ना गैसेस पार्टिकल की, रैंडम मोशन होती है, कभी इधर जा रहे कभी इधर, कभी उधर, कभी उधर, ठीक है। जो गैसेस पार्टिकल्स है उनकी जो मोशन होता है वो क्या होता है, रैंडम होता है, मतलब बहुत ज्यादा स्पेस होता है, तो वो क्या करते हैं, उनकी जो पार्टिकल का मूवमेंट होता है वो क्या होता है, मैक्सिमम होता है, ठीक है।
अब बात आती है they are most compressible. Obvious सी बात है, देखो इतना सारा स्पेस है, उसको पिचकाते रहो, कितना ही कंप्रेस करते रहो उनको तो गैसेस को, है ना। तो ये क्या होता है, बहुत ज्यादा कंप्रेस होता है, हाईली कंप्रेसिबल होते हैं ये। आपने देखा होगा आपके घर में एलपीजी गैस यूज होती है ना, सबके घर में यूज होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। जो आपके घर में सिलेंडर होते हैं वो एलपीजी गैस होती है उसके अंदर। उसमें क्या होता है, गैस को क्या करता है, कंप्रेस कर करके उस सिलेंडर के अंदर भरा जाता है, है ना। तो क्या होता है, हाईली कंप्रेसिबल होते हैं। और आपने देखा होगा गैस थोड़ी सी लीक हुई ऐसे डिफ्यूजन शो करते हैं, मतलब फैल जाता है, उनको मौका चाहिए बस गैसेस को तो घूमने फिरने का, है ना। तो they are most compressible, ये क्या है, मोस्ट कंप्रेसिबल होते हैं। आपने देखा होगा जो हमारे पास सीएनजी गैस है वो भी क्या होती है हमारे पास, कंप्रेस गैस जो है, ठीक है। और जो हमारे पास कंप्रेस गैस जो यूज करते हो आप हॉस्पिटल्स के अंदर, वो भी क्या होती है, कंप्रेस गैस होती है। जो हमारे पास गैसेस होते हैं ना, हम जो यूज करते हैं वो कंप्रेस फॉर्म यूज करते हैं, क्योंकि ए, मतलब ऐसे आप ऐसे कैसे यूज कर सकते हो गैस को। ये अभी यहाँ पे भी आसपास कोई ना कोई गैस होगी, ऑक्सीजन है, सीओ टू है, पर हम उसको ले नहीं सकते ना। उसको क्या करने के लिए, उसको स्टोर करने के लिए हमें उसको क्या करना पड़ता है, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर के साथ उसको क्या करना पड़ता है, कंप्रेस्ड करना पड़ता है, ठीक है। तो जो हमारे पास गैसेस होती है वो क्या होती है, हाईली कंप्रेसिबल होती है। नेक्स्ट पॉइंट है their rate of diffusion is more than solid and liquids. अब देखो मैंने बोला आपको डिफ्यूज कौन सी चीज होगी, जिसके पास स्पेस ज्यादा होगा, है ना, वही चीज ज्यादा कंप्रेस होगी। तो अब देखो इसके पास बहुत सारा स्पेस है, मतलब मैंने क्या करा, स्टोर करके रखा हुआ है गैस को, इसको थोड़ा सा स्पेस मिल गया मोशन के लिए, घूमने फिरने के लिए, वो तो बोलेगा चल मैं यहाँ भी घुमाती हूँ, यहाँ भी घुमाती हूँ, मतलब उसके पास स्पेस ही स्पेस है। तो जो हमारे पास गैसेस होती है इनका जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होता है सॉलिड और लिक्विड के कंपेयर में बहुत ज्यादा होता है। एग्जाम्पल देखो, आप सबने परफ्यूम यूज करा होगा, है ना, लगा के तो सुबह आते हो, दो दिन तक उसकी स्मेल चलती है, चलती है ना बिल्कुल। देखो आप क्या करते हो, हमने क्या कर रखा है, परफ्यूम एक गैस ही तो है, उस गैस को कंप्रेस करके उस बॉटल के अंदर बंद कर रखा है। हम उसको जब स्प्रे करते हैं तो क्या करते हैं, स्प्रे में से क्या होता है, वो गैस बाहर निकलती है, और बाहर निकलती है तो डिफ्यूज हो जाती है। डिफ्यूजन की वजह से उसकी स्मेल पूरे कमरे के अंदर चली जाती है, इवन दो दिन तक उसकी स्मेल रहती है, क्योंकि गैस के पार्टिकल्स बहुत फास्ट मोशन शो करते हैं और बहुत ज्यादा स्पेस होता है तो वो हर जगह फैल जाते हैं, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेते हैं इसका। आपके घर में क्या बन रहा है, सर्दियों का मौसम है, सबके घर में बन ही रहा होगा गाजर का हलवा, है ना। तो जिसके घर में गाजर का हलवा बन रहा है वो फील करना है इस बात को। आप कमरे के अंदर बैठे हुए हो पर आपको पता चल जाएगा कि गाजर का हलवा बन, बन रहा है। आप किचन के अंदर नहीं गए हो, बस आप अपने रूम के अंदर बैठे बैठे आप बोल दोगे आज तो भाई गाजर का हलवा बन रहा है। कैसे? स्मेल से। और वो स्मेल कैसे आ गई?
हलवा तो वहां बन रहा था, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा था, वहां से गैस निकल रही थी ना, फ्यूम्स स्टीम्स निकलती है जो, वो क्या कर रही है, फैल के आपके नाकों तक पहुंच गई, है ना। तो क्या हो रहा है वहां पे, डिफ्यूजन हो रहा है, बिल्कुल समझ रहे हो। देखो जो हलवा था वो गर्म हो रहा है, सॉलिड हलवा तो वो गर्म हो रहा है, उसकी भाप बन रही है, और उसकी जो भाप में जो गैसेस है, जो पार्टिकल्स है उसके, वो आपके नाक तक पहुंच रहे हैं डिफ्यूजन के थ्रू, ठीक है, उसको डिफ्यूजन बोलेंगे, है ना। क्लियर हो गई बात आपको, डिफ्यूजन क्लियर हो गया, प्रॉपर्टीज ऑफ गैसेस क्लियर होगी, लिक्विड की सॉलिड की सारी क्लियर होगी होंगी, ठीक है। अब हम करेंगे आज थोड़े बहुत एनसीईआरटी क्वेश्चंस करेंगे, जो आपके एनसीईआरटी की बुक में बीच में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, क्योंकि जब हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे तब आपको पता चलेगा कि कौन सा कैसे अप्लाई करने हैं, ठीक है। अब चलो थोड़े क्वेश्चंस करते हैं। ये देखो, उससे पहले ये देख लो, कंपेयर कर रखा है यहाँ पे। देखो गैस के पार्टिकल एकदम दूर दूर है, ठीक है, लिक्विड के पार्टिकल थोड़े से पास और सॉलिड के पार्टिकल्स एकदम पास पास, ठीक है। चलो question number one, question number one क्या कहता है, which of the following are matter. आपको बताना है कि इसमें से मैटर कौन सा होता है, ठीक है। आप बोलोगे everything is matter which occupy space and has mass. तो देखो चेयर, ठीक है भाई, बिल्कुल चेयर क्या हमारे पास मैटर है, कौन सा मैटर है, सॉलिड मैटर है। एयर, बिल्कुल भाई एयर भी मैटर है, है ना, हवा पानी जिससे हम सांस ले रहे हैं, तो ये भी मैटर है। ये कौन सा मैटर है, गैस वाला मैटर है। अब लव मैटर है या नहीं है, अब, अब कोई ये मत बोल देना कि लव भी मैटर है, ना ना ना, वो वाला मैटर की बात नहीं चल रही भाई, यहाँ पे केमिस्ट्री वाली मैटर की बात चल रही है जो कि पार्टिकल से मिलके बनी हुई होती है। तो लव क्या हो गया, मैटर नहीं है। स्मेल मैटर है, देखो स्मेल तब मैटर की जाएगी कि सेंस ऑफ स्मेल मैटर नहीं होती, जो स्मेल में चीजें आ रही है ना पार्टिकल्स, वो मैटर है, ठीक है। हेट, ये भी मैटर नहीं है, हेट क्या एक फीलिंग है, उसको आप मैटर थोड़ा बोल सकते हो, तो ये क्या है, फीलिंग, वो मतलब ये मैटर नहीं है। एलिमेंट्स बिल्कुल मैटर है। थॉट, आपके दिमाग में कोई विचार आ रहा है, क्या वो मैटर है? नहीं, वो भी मैटर नहीं है। कोल्ड, कोल्ड भी मतलब आप कह सकते हो कि कोल्ड भी मैटर थोड़ी ना होगा, है ना, कोल्ड ड्रिंक मैटर होगा, ठीक है। Smell of perfume, smell of perfume में भी सेंस नहीं उसकी, मतलब सेंस ऑफ स्मेल ये मैटर नहीं है, पर जो परफ्यूम के जो पार्टिकल्स आ रहे हैं ना, वो क्या हमारे पास मैटर है, ठीक है। यही बात इसमें लिखी हुई है, आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। इसको रीड कर लो एक बार। Anything that occupy space and mass is called matter, ये आपको पता होगा। Matter can exist in three physical state, solid, liquid and gases, ये आपको बता दिया मैंने। चेयर और एलिमेंट हो गया जो हमारे पास सॉलिड स्टेट वाले मैटर हो गए, कोल्ड ड्रिंक और लिक्विड हो गए, कोल्ड ड्रिंक है जो लिक्विड स्टेट में आ गया, एयर, स्मेल और परफ्यूम ये क्या आ गया हमारे पास, गैस के अंदर आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू के आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलते हैं, give reasons for the following observation.
The smell of hot sizzling food reaches you several meter away, but to get the smell from cold food you have to go close. ठीक है, इसने बोला कि कोई गर्म खाना होता है उसकी स्मेल तो आपको दूर तक आ जाती है, बैठे बैठे किचन में जाने की जरूरत नहीं है, स्मेल से बता दो कि आज ये बना हुआ है, जैसे मैंने आपको गाजर के हलवे का एग्जाम्पल दिया। पर ठंडी चीजों को पता सकता है? अब देखो आपके घर में गाजर का हलवा बन रहा है गरम गरम, तो आपको पता चल गया कि आज गाजर का हलवा बन रहा है क्योंकि वो गरम गरम उसकी स्मेल आपको आ गई। अगर आपके घर में कोई आइसक्रीम लेके आया तो आप सोच सकते हो क्या आपके घर में कोई आइसक्रीम लेके आया होगा, उसकी स्मेल आपके पास नहीं आएगी। आपको उसकी स्मेल लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसके पास जाना पड़ेगा, स्मेल आपके पास नहीं आएगी। ठीक है, क्लियर होगी बात। तो ये इसका रीजन क्या है इसके पीछे, वही सेम रीजन क्या, डिफ्यूजन। जो हमारे पास हॉट चीजें होती है, हॉट चीजें मतलब किसी भी चीज को हम उसको टेम्परेचर दे रहे हैं, उसका टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं, उसको गर्म कर रहे हैं, तो वो क्या बन रहा है, गैसेस फॉर्म में बन रही है, भाप बन रही है, उसकी स्ट्रीम्स बन रही है, तो वो क्या होगा, उसकी स्मेल हमारे नाक तक जाएगी, वो डिफ्यूज करेगा, डिफ्यूजन के प्रोसेस के थ्रू हमारे नाकों तक जाएगा। इसलिए गर्म चीजों को, गर्म चीजें दूर से पता चल जाती है कि ये गर्म चीज मतलब ये इसमें ये चीज बनी है उसकी, तो गर्म चीजों की स्मेल हमारे तक आ जाती है और ठंडी चीजों की नहीं आती, क्योंकि ठंडी चीजों की स्मेल आने मतलब डिफ्यूजन थोड़ा लेट होता है। इसको पढ़ो अब। Solid diffuse at very slow rate, but but if the temperature of the solid increases, अब अगर हमने सॉलिड का टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया, rate of diffusion of the solid particle into air increases, तो क्या होगा वहां पे सॉलिड का डिफ्यूजन क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। This is due to an increase in the kinetic energy of the solid particles. इससे क्या हो रहा है, हमारे पास जो सॉलिड के पार्टिकल्स है, किसी भी चीज के अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं ना, तो क्या होता है वहां पे मोशन आता है, पार्टिकल के अंदर मोशन आता है, और जब भी किसी चीज के अंदर मोशन आता है तो हम बोलते हैं उसके पास क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। ठीक है, आप पानी गर्म करते हो, आपने देखा हम बबूले से उठने लग जाते हैं, पहले पानी ठंडा है, शांत बैठा हुआ है, हमने क्या कर दिया, पीछे गर्म लगा दिया उसको, मतलब आग लगा दी, उसको बॉईल करने लगे, तो वो क्या हो गए बेचारे, क्या हो गए, भागने लगे, हम तो आराम से बैठे थे, किसने हमको गर्म कर दिया, तो वो क्या होता है, मोशन में आ जाते हैं। ठीक है, और जब भी कोई चीज मोशन में आती है तो वो उसको हम क्या बोलते हैं कि उसके पास कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी है। ठीक है, hence the smell of hot sizzling food reaches us even at a distance, but to get the smell from cold food we have to go close. Clear होगी बात। अब क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है, a diver is able to cut through water in a swimming pool, which property of matter does this observation show? Simple सा क्वेश्चन है ये तो, कि जो हमारे पास है स्विमिंग में जो गोताखोर होते हैं, पानी के अंदर डुबके लगाते हैं, वो बोला कि वो क्या करते हैं, पानी को कट करते हैं, तो कौन सी प्रॉपर्टी शो करोगे? अगर वहां पे, इसका मतलब क्या हुआ, पानी के अंदर कुछ ना कुछ स्पेस है तभी तो उसको कट कर पा रहे हैं, है ना। या फिर हम बोल सकते हैं कि जो हमारे पास वाटर है उसकी जो पार्टिकल्स है उसके अंदर इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है, और जो हमारे पास जो डाइवर्स हैं उनके पास जो उसको कट करने के लिए इनफ, इनफ क्या है, फोर्स है, इस वजह से उसको कट कर पाते हैं। और ये कौन सी प्रॉपर्टी को शो करते हैं, कि जो पार्टिकल्स है उनके, मैटर के जो पार्टिकल्स है उनके बीच में क्या है, स्पेस है। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। What are characteristics of particle of matter? ये हमने कल वाले लेक्चर में पढ़ा था, हमने हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था ये। What are the characteristics of particle of matter, हमने पढ़ी थी क्या क्या कि matter is made up of particles, ठीक है, particle of matter is very tiny, ठीक है, they attract each other, they are continuously moving, clear. ये हम सारे चीजें हम उसमें पढ़ चुके हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोलता है? क्वेश्चन नंबर फाइव बोलता है the mass per unit volume of a substance is called density. ठीक है, पहले आप नया वर्ड आ गया डेंसिटी। डेंसिटी क्या होती है देखो, डेंसिटी क्या होती है, क्या बोला इसने, mass per unit volume, mass per unit volume. ठीक है, अब देखो डेंसिटी को मैं कुछ क्वेश्चंस पूछती हूँ आपसे, उससे आपको डेंसिटी एकदम क्लियर हो जाएगी। मैंने बोला कि मैंने बोला यहाँ पे फिफ्टी मीटर स्क्वायर एरिया है ये, ठीक है, ये भी फिफ्टी मीटर का स्क्वायर एरिया है, ये दो एरिया ले लिया हमने। मैंने बोला यहाँ पे रहते हैं पांच लोग और यहाँ पे रहते हैं तीन लोग। अब मैंने पूछा इन दोनों में से किसकी डेंसिटी ज्यादा है, ठीक है, मैंने क्वेश्चन पूछा आपसे इन दोनों में से किसकी डेंसिटी ज्यादा है, तो आप क्या बोलोगे, डेंसिटी क्या बोलता है, mass per unit volume. Density को हम रिलेट करेंगे मास से, जिसका मास ज्यादा होगा उसकी डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक है, और जिसका वॉल्यूम कम होगा उसकी डेंसिटी ज्यादा होगी। मतलब कि कम जगह पे अगर ज्यादा लोग रह रहे हैं तो उस जगह की डेंसिटी ज्यादा है। तो देखो इस सेम जगह तो दोनों की सेम है, पचास पचास है, पर यहाँ पे पांच लोग रह रहे हैं, यहाँ पे तीन लोग रह रहे हैं, तो नॉर्मल सी बात है इसकी डेंसिटी क्या रही होगी, ज्यादा रही होगी, ठीक है। यहाँ पे ज्यादा लोग हैं, ज्यादा लोग हैं तो उनका मास ज्यादा हो जाएगा, और जिसका मास ज्यादा उसकी डेंसिटी ज्यादा, ठीक है। क्लियर होगी बात, density mass per unit volume. हमने बताया था आपको मास की जो यूनिट होती है ग्राम और वॉल्यूम की लीटर, तो डेंसिटी यूनिट हो जाएगी ग्राम पर लीटर, ठीक है, ये बात क्लियर होगी। अब डेंसिटी समझ में आ गई, अब क्वेश्चन पढ़ो आगे। Arrange the following in order of increasing density. हमने इसने कुछ चीजों की लिस्ट दे दी है और उन्होंने हमसे पूछा है कि किसकी डेंसिटी ज्यादा होगी, air, exhaust from chimney, honey, water, chalk, cotton and iron. बताओ जिसका मास ज्यादा उसकी डेंसिटी ज्यादा, मास किसका ज्यादा, ज्यादा होना चाहिए, आयरन का, फिर चौक का, फिर हनी का, फिर वाटर का, फिर कॉटन का, फिर चिमनी का एंड then air का, ठीक है। जिसका मास ज्यादा उसकी डेंसिटी ज्यादा, या फिर हम बोल सकते हैं कम वॉल्यूम में अगर ज्यादा चीजें आ रही हैं, ज्यादा मास आ रहा है, तो उसका बोल सकते हैं उसकी डेंसिटी ज्यादा है। क्लियर होगी बात। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सिक्स बोलता है tabulate the differences in the characteristics of states of matter. जो हमारे पास मैटर होता है ना, उनकी स्टेट्स जो होती है सॉलिड, लिक्विड, गैस, इन सबको क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है, उनके डिफरेंसेस बताने हैं। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू मतलब आपका जो बोर्ड एग्जाम्स होते हैं उसमें डायरेक्ट ये क्वेश्चंस आ जाता है, ठीक है। तो इसकी लिस्ट देखो, एक तरफ सॉलिड, एक तरफ लिक्विड और एक तरफ गैसेस। जो हमने पाँचों पॉइंट सबकी डिस्कस करें वही यहाँ पे क्लिक करने हैं, हमको लिख देने हैं। हमने बोला था सॉलिड के पास क्या होती है, डेफिनेट शेप भी होती है और वॉल्यूम भी होती है, पर लिक्विड के पास डेफिनेट शेप नहीं होती है, ठीक है। लिक्विड क्या करते हैं, जिस बर्तन में डालोगे वैसा ही बन जाएगा। Liquid attain the shape of the vessel in which they are kept. Gases have neither a definite shape और नॉर अ डेफिनेट वॉल्यूम। दूसरी बात, हमने बोला था सॉलिड्स इनकम्प्रेसिबल होते हैं, दीवार को धक्का नहीं लगा सकते, मतलब इनकम्प्रेसिबल है। Compressible to a small extent, हमने बोला था थोड़ा सा स्पेस है लिक्विड के अंदर, लिक्विड के अंदर थोड़ा सा स्पेस है तो थोड़ा बहुत ये क्या हो सकते हैं, कुछ स्मॉल एक्सटेंट तक ये कंप्रेसिबल हो सकते हैं। और जो हमारे पास गैसेस होते हैं वो हाईली कंप्रेसिबल होते हैं। मैंने आपको बताया था कोई भी हम चीज यूज करते हैं वो कंप्रेसिबल फॉर्म में यूज करते हैं गैस की। जैसे कि मैंने आपको एलपीजी का एग्जाम्पल लिया था, उसमें क्या होता है, बहुत सारी गैस क्या करनी होती है आपको, कंप्रेस कर करके एक सिलेंडर के अंदर भरते हैं। तो जो गैसेस होती है वो हाईली कंप्रेसिबल होती है क्योंकि इनके जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं, ठीक है। There is a little space between the particle of a solid, है ना, बहुत कम स्पेस होता है, हमने बताया था आपको। इनके फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होता है, एकदम क्या होता है, बिल्कुल पास पास Joint होके रहते हैं। These particles have a greater space between them, ठीक है, ग्रेटर मतलब इससे ग्रेटर, ठीक है, सॉलिड्स के कंपेयर में थोड़ा ज्यादा स्पेस होता है। और जो गैस के पार्टिकल्स होते हैं, the space between gas particle is the greatest, ठीक है, बहुत सारा स्पेस होता है, एकदम खुला खुला अच्छे से घूम फिर के ये आ सकते हैं। These particles attract each other very strongly, ठीक है। अब हमने बोला कि उनके पार्टिकल्स क्लोज है, पार्टिकल पास पास है, स्पेस नहीं है, क्लोज का मतलब क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी क्या होगी, ज्यादा होगी। और यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती है लिक्विड की, less than solid, solid particles. Solid के पार्टिकल्स के कंपेयर में लिक्विड की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती है, कम होती है। और गैसेस के अंदर तो भाई बहुत ही कम होती है, या फिर हम बोल सकते हैं नेग्लिजिबल, क्योंकि जब इसके पार्टिकल्स दूर दूर रहते हैं उनके फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसे होगा। फिफ्थ पॉइंट आपको पता ही है, particle of solid can not move freely, है ना, उनके पास स्पेस ही नहीं है, स्पेस ही नहीं तो घूमेंगे फिरेंगे कैसे। These particles move freely, जो हमारे पास लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं वो फ्रीली मूव कर सकते हैं क्योंकि उनके पास थोड़ा थोड़ा स्पेस तो होता ही है बेचारों के पास, इंटरमीडिएट स्पेस तो है कि वो थोड़ा बहुत मॉर्निंग वॉक में जा सकते हैं, इवनिंग वॉक में जा सकते हैं, ठीक है। और जो गैस के पार्टिकल होते हैं वो तो वर्ल्ड टूर में निकल जाते हैं एकदम। Gases particles are in continuous random motion, ठीक है, इनके पास इतना स्पेस होता है कि रैंडम मोशन कहीं भी जा सकते हैं। आज सुबह इनका मन करा कि आज मैं मार्केट जाऊंगा, तो रात को इनका मन करा कि आज मैं मूवी देखने जाऊंगा, तो इनका मन की मर्जी चलती है, रैंडमली कहीं भी जाते रहते हैं, घूमते फिरते रहते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी पार्ट देखो। बी पार्ट क्या बोलता है, कुछ टर्म्स दी हुई है वो आपको पता होनी चाहिए। कौन कौन सी टर्म बोली इन्होंने, rigidity, compressibility, fluidity, filling a gas container, shape, kinetic energy and density. वैसे तो ये सारे टर्म्स मैं आपको इस लेक्चर के अंदर समझा चुकी हूँ, पर एक बार फिर भी इसको एक बार दोबारा से डिस्कस कर लेते हैं। देखो रिजिडिटी, मैंने बताया था रिजिडिटी वो चीज होती है जो अपनी शेप को चेंज नहीं होने देती है। तो पढ़ो इसको। Rigidity can be expressed as a tendency of matter to resist a change in shape. ठीक है, क्लियर होगी बात। सेकंड टर्म है कंप्रेसिबिलिटी। कंप्रेसिबिलिटी तो जब से हम डिस्कस करते हुए आ रहे हैं किसी चीज को कंप्रेस करना, ठीक है, तो वो क्या होगा, compressibility. Compressibility is the ability to be reduced to a lower volume when force is applied. ठीक है, कुछ फोर्स अप्लाई करते हैं, कंप्रेस करने के लिए क्या करना पड़ता है, फोर्स अप्लाई करेंगे, और जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो हम क्या करते हैं, किसी भी चीज का वॉल्यूम को क्या कर देते हैं, लोअर कर देते हैं। फ्लूइडिटी बताओ क्या होती है, इज एबिलिटी टू फ्लो। ठीक है, ये लिक्विड के पास होती है वो एबिलिटी जिस जो क्या करे, फ्लो करे। किसी भी मैटर की वो प्रॉपर्टी जो फ्लो करती है उसे क्या बोलते हैं, फ्लूइडिटी बोलते हैं। अब आती है by filling a gas container. कुछ नहीं है ये कि किसी भी गैस को किसी कंटेनर के अंदर फिल करना उसको बोल देंगे gas, by filling a gas container. ठीक है, अब आ जाती है शेप्स की। शेप्स क्या होता है, Shapes defines a definite boundary. जो हमारे पास शेप होती है वो डिफाइन करती है बाउंड्री को। आप किसी शेप को कैसे डिस्कस करते हो, उसकी बाउंड्री के अकॉर्डिंग बताओगे। अगर आपको बाउंड्री ही नहीं पता उस चीज की तो आप कैसे बता सकते हो। अब देखो ये मेरा सर्कल है, सर्कल को आप सर्कल कैसे बोल रहे हो, क्योंकि इसकी बाउंड्री पता आपको, इस टाइप की जो बाउंड्री होगी सर्कल होगी। इसको आप रेक्टेंगल बोलते हो, है ना, सॉरी ट्रायंगल बोलते हो, तो इसकी शेप भी क्या है, फिक्स होगी। ठीक है, स्क्वायर हो गया, इसकी शेप भी फिक्स है। कैसे है, इसकी बाउंड्रीज के अकॉर्डिंग, इसकी जो बाउंड्रीज है, बाउंड्रीज के अकॉर्डिंग आप क्या करते हो, शेप को डिस्कस करते हो। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी, अभी हमने काइनेटिक एनर्जी को भी बताया था, कोई भी पार्टिकल अगर वो मोशन में है तो उसके पास कौन सी एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। तो kinetic energy is energy possessed by a particle due to its motion. Particle के मोशन में आने की वजह से जो एनर्जी आती है उसको बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी। लास्ट वर्ड आता है डेंसिटी। डेंसिटी को तो अभी हमने अच्छे से एक्सप्लेन करा है। Density is mass per unit volume. Clear होगी बातें? होप सो आपको ये आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक इस सबको रिवाइज करो, प्रॉपर नोट्स बनाओ और इसको अपने जहन में उतारना है। दिमाग में तो सबकी होती है केमिस्ट्री, पर हमें क्या करना है, अपने जहन में उतारना है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.